स्वागत है दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल mrmedicineguru में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं LMF-9 tablet के बारे में, जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसका क्या यूज है, क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफेक्ट है, इसकी एमआरपी कितनी है, किस तरह के परेशानियों में डॉक्टर इस टैबलेट को रिकमेंड करते हैं और प्रेगनेंसी में इसका क्या रोल होता है, महिलाओं को इससे क्या बेनिफिट मिलता है। पूरी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहें वीडियो के लास्ट तक। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेडिसिन से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन हम शेयर करें वो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से जरूर पहुंचे। तो आइए जान लेते हैं सबसे पहले LMF-9 tablet के कंपोजिशन के बारे में कि किस किस कंपोजिशन से मिलकर के यह टैबलेट बनी हुई है। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, composition is film coated tablet contents methyl cobalamin 1500 microgram, L methyl folate calcium 1 milligram, इसके अलावा पायरिडॉक्सल 5 फास्फेट 0.5 मिलीग्राम दिया हुआ है। तीन कंपोजिशन से मिलकर के बनी यह मेडिसिन होती है और एक सौ पचासी रुपये की एक स्ट्रिप आती है, यानी कि एक पत्ता इसका जो है दोस्तों एक सौ पचासी रुपये का आता है, 185 रुपीज़ में से आप अपने आसपास के नज़दीकी मेडिकल स्टोर से परचेज कर सकते हैं, साथ ही साथ ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। अब हम जानेंगे इसके यूज के बारे में। तो दोस्तों इसका जो बेसिकली रिकमेंडेशन होता है प्रेगनेंसी के ही दौरान होता है महिलाओं को। जिन महिलाओं में दोस्तों प्रेगनेंसी कंसीव हुई रहती है वहाँ पर इसका रिकमेंडेशन डॉक्टर करते हैं। इस टैबलेट के लेने से महिलाओं के शरीर में जो है अगर खून की कमी रहती है तो वह जो है पूरी होती है। साथ ही साथ दोस्तों यह जो है जो गर्भ में शिशु पल रहा होता है उसके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट होने की संभावना होती है, तो यह जो है उसे रोकने में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अब न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट क्या होता है दोस्तों, तो जो गर्भ में शिशु पल रहा होता है उसकी रीढ़ की हड्डी प्रॉपर तरीके से डेवलप नहीं हो पाती है। अगर एन टी डी एस वाली प्रॉब्लम होती है तो वहाँ पर उसका जो रीढ़ का हड्डी होता है, जो ब्रेन वगैरह रहता है शिशु का, वो प्रॉपर तरीके से डेवलप नहीं होता है। तो इस तरह की कोई प्रॉब्लम्स ना हो जिस वजह से doctor LMF-9 tablet को रिकमेंड करते हैं। इससे एन टी डी एस वाली प्रॉब्लम को भी जो है रोकी जाती है। साथ ही साथ महिलाओं में अगर खून की कमी है, हीमोग्लोबिन की डिफिशियंसी है, तो वह भी जो है पूरी होती है। इसके अलावा दोस्तों इसमें पायरिडॉक्सल 5 फास्फेट भी दिया है, इससे जो है थोड़ा सा नौसिया और वॉमिटिंग वाला टेंडेंसी भी कम होता है इस टैबलेट के लेने से। तो ये जो है बेसिकली इसका यूज होता है। डोज की बात करें तो 1 टैबलेट ओडी का इसका डोज होता है, यानी कि 24 आवर्स में एक टैबलेट लेना रहता है। बात करें साइड इफेक्ट की तो इस टैबलेट के लेने से कोई विशेष साइड इफेक्ट नहीं होता है। हालांकि कोई भी साइड इफेक्ट आपको इस टैबलेट के लेने से हो तो आप अपने डॉक्टर से सहयोग लें, उसके बाद इसका यूज करें। और इसके अलावा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो या फिर कोई आपका, अ, क्वेरी रहता है तो कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ भी सकते हैं। बाकी मिलेंगे आपसे इसी तरह के किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।